ग्रंथियों का वर्गीकरण। जो ग्रंथियां हैं, जो ग्लैंड्स हैं, उनको क्लासिफाई कर रहे हैं किसके बेसिस पे? कोशिका संख्या के आधार पर। सीख लीजिए, सिंपल सी बात है, ज्यादा है नहीं इसमें कुछ। कोशिका कोशिका संख्या के आधार पर यह वर्गीकरण किया जा रहा है। और क्या बोल रहे हैं कि दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती। पहला एक ग्रंथि नहीं, एक कोशिकीय, एक कोशिकी, और दूसरा है बहुकोशिकी। दूसरा क्या है? बहुकोशिकी ग्रंथि। एक कोशिकी ग्रंथियां और बहुकोशिकी ग्रंथियां, ये ग्रंथियों की क्या है बेटा? वैरायटी। ध्यान से सुनिएगा, आपके एन सी ई आर टी के अकॉर्डिंग अगर मैं बोलूं तो ग्रंथियों को हम कितने कोशिका के आधार पे दो प्रकार में बांट रहे हैं, एक कोशिकी ग्रंथियां, बहुकोशिकी ग्रंथियां। अब ये क्या होती है, यहां पे सुनिए, आप बोल रहे हैं कि सर ये ग्रंथि है, ये ग्लैंड है, और इस ग्लैंड से बन रही हैं, इन ग्लैंड से बन रही है क्या? ग्रंथि, जहां से क्या निकलेगा? सिक्रीशन होगा, कोई स्रावण होगा। अब आप बात कर रहे हैं कि यार कुछ ग्रंथियां ऐसी हैं, कुछ ग्लैंड्स ऐसे हैं जिनके अंदर केवल एक कोशिका पाई जाती है, और बहुत सी ग्रंथियां ऐसी हैं जिसके अंदर बहुत सी कोशिकाएं पाई जाती हैं। तो जहां पे एक कोशिका है उसे बोलेंगे एक कोशिकीय ग्रंथि। अब आप बोलेंगे सर कोशिका बोले या ग्रंथि बोले, तो बच्चों सुन लीजिए, आपके एन सी ई आर टी में ये डेफिनेशन भी चेंज कर दी गई है ना, मॉडिफाई कर दिया गया। ग्रंथि मतलब क्या है कि वो कोई सी भी जगह हमारे शरीर में, हमारे शरीर में कोई सी भी वो जगह, चाहे वो ऊतक हो, वो ऑर्गन हो, वो एक सेल हो, वो स्ट्रक्चर कैसा है ये मैटर नहीं करता। मैटर क्या कर रहा है कि हमारे यानी मानव शरीर के अंदर प्रेजेंट उपस्थित वो संरचना जिससे किसी केमिकल का रिलीज हो रहा हो, जो कोई ऐसा रासायनिक स्रावण कर रही है कि उससे स्रावित पदार्थ आपके शरीर में चीजों को नियंत्रण करने में हेल्प कर रहा है या किसी अभिक्रिया को करवाने में और रोकने में हेल्प कर रहा है, आप उससे ग्रंथि बोलेंगे।
ग्रंथि का मतलब क्या हुआ कि भाई ह्यूमन, मानव शरीर में प्रेजेंट कोई भी, मानव शरीर के उपस्थित, मानव शरीर के अंदर उपस्थित कोई सी भी वो संरचना, जो संरचना मानव शरीर के अंदर किसी ऐसे रसायन का स्रावण कर रहा है जो रसायन मानव शरीर के अंदर होने वाली किसी क्रिया अभिक्रिया को रोक रहा है, बढ़ा रहा है या उसको नियंत्रित कर रहा है। मतलब रासायनिक स्रावण जहां से भी ऐसा होगा उसे आप ग्रंथि बोलेंगे। अब वो एक कोशिका भी हो सकती है, वो एक ऊतक भी हो सकता है, वो पूरा का पूरा एक अंग भी हो सकता है। आप समझ में आ रहा है? इसी आधार पे हमने बांटा है कि एक कोशिका भी ग्रंथ हो सकती है। क्यों? क्योंकि एक कोशिका से भी ऐसी चीजों का स्रावण हो सकता है। और ये आप सीखोगे जब आप पढ़ोगे मानव के पाचन तंत्र के बारे में, वहां पे आप पढ़ते हो गॉबलेट सेल, याद है आप लोगों को? आप पढ़ते हो गॉबलेट सेल जो आपके पूरे इस आहार नाल को अंदर से ऐसा बनाता है कि आप बिना, यानी कम से कम घर्षण से आपका खाया हुआ खाना आपके आहार नाल में आगे बढ़ता जाता है क्रमानुकुंचन गति से। यस और नो? क्या क्यों? उसके सतह पे ये लुब्रिकेंट का काम करता है, जिससे फ्रिक्शन, जिससे घर्षण कम हो जाता है और हमारा खाना आराम से हमारे आहार नाल में आगे बढ़ता रहता है। आप पढ़ोगे इंटेस्टाइन के अंदर जब क्रिप्ट्स ऑफ लुबरकुहन की बात होती है, वहां पे उस लुबरकुहन के अंदर वहां पे पाई जाती है पैनिट सेल। वो पैनिट सेल है जो सिक्रीट कर रही है बैक्टीरियोलाइसिन जैसी चीजें जो बैक्टीरिया को किल कर रहे हैं। यानी आप सीधे सीधे समझ लीजिए कि कोई सी भी जगह वो संरचना कैसी भी हो सकती है, एक कोशिकी, बहुकोशिकी, बहुकोशिकी में भी ऊतक का निर्माण करती है नहीं करती, कोई फर्क नहीं पड़ता। बस एक चीज ध्यान देना है, वहां से एक रसायन का स्राव होना चाहिए। तो जब आप बात कर रहे हैं एक कोशिकी ग्रंथियां, यानी ये ऐसी कोशिकाएं, ये क्या है, कोशिकाएं हैं, ऐसी कोशिकाएं जो शरीर में, ऐसी कोशिकाएं जो शरीर में क्या कर रही हैं, जरूरी रसायनों का स्राव कर रही हैं। जो रसायन का स्राव कर रही है वो ग्रंथि हो गई, लेकिन ये क्या है, ये कोशिकाएं हैं जो क्या करती हैं, स्राव करती हैं। जैसे उदाहरण की बात हमने कर ली बेटा, अभी अभी हमने एग्जाम्पल पढ़ लिया बातों बातों में गॉबलेट सेल, यस और नो। जैसे बातों बातों में क्या हो गया हमारा, गॉबलेट सेल। अब इसे हिंदी में भी तो गॉबलेट ही बोलते होंगे यार, नाम थोड़ी चेंज कर देंगे, गॉबलेट कोशिका।
दूसरा पैनिथ सेल, पैनिथ कोशिका, ये क्या है? एक कोशिकी। देखो जरा एन सी ई आर टी पढ़िए क्या लिख रहा है, एक कोशिका वर्गीकृत कर सकते हैं, एक कोशिकी ग्रंथ जो पृथक ग्रंथिल कोशिकाओं का बना होता है। वो बोल रहा है ग्रंथ है लेकिन वो कोशिका का बना हुआ है। वो क्या है? ग्रंथ है लेकिन कैसे बना? कोशिका का बना होता है। जैसे आहार नाल की कलश कोशिका, ये लो गॉबलेट सेल का नाम क्या है भैया यहाँ पे? कलश कोशिका। चलो आ जाओ, इसको हम भी अपडेट कर देते हैं, गॉबलेट सेल के नाम को यहाँ पे लिख देते हैं भैया कलश कोशिका। क्या हो गया ये? कलश कोशिका। दूसरा पैनिथ सेल। अब बहुकोशिकीय ग्रंथियां, यहाँ पे हमारे शरीर में पाई जाने वाली जो मैक्सिमम ग्लैंड्स है ना, यहाँ पे क्या है, बहुत सी कोशिकाएं एक साथ मिलकर, यहाँ पे क्या है, वहां पे एक कोशिका ही थी, यहाँ पे क्या कहानी है, बहुत सी कोशिकाएं एक साथ मिलकर किसी रसायन का स्राव कर रही हैं, किसी रसायन का स्राव करती हैं, तो वो क्या हो गई? बहुकोशिकीय ग्रंथियां। और इसका उदाहरण क्या होगा बेटा, इसका एग्जाम्पल क्या होगा? मानव शरीर के अंदर पाए जाने वाली ग्रंथियां मुख्यतः, मुख्यतया और अधिकांश दोनों लिख रहा हूं, यानी हमारे शरीर में पाए जाने वाली जो ग्रंथियां हैं वो अधिकांश ग्रंथियां कैसी हैं? बहुकोशिकी। बहुत कम ऐसे हैं जो एक कोशिकी हैं, हमने नाम फिर भी लिख लिया। यहां पे आप देखेंगे बहुत ध्यान से, ये एक कोशिक है अ वाला, यहां पे ये पूरा का पूरा एक कोशिका बना हुआ है। आपको दिखाता हूं तो आपको समझ में आ पाए प्रॉपर। यहां पे कहानी क्या है कि अगर मैं इसकी बाउंड्री बनाऊं, इस पे बहुत सारा ये ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम टाइप का बना हुआ है, अब ये एक कोशिका है, इस एक कोशिका के अंदर ही, इस एक कोशिका के अंदर ही ऐसा मॉडिफिकेशन हुआ है कि इसकी कुछ कोशिकाएं ग्रंथिल हो गई हैं जो सिक्रीशन निकाल रही हैं, जो क्या कर रही हैं, कोई चीज सिक्रीट कर रही हैं। एक कोशिका ही है तो हमने इसे क्या बोल दिया, एक कोशिकीय ग्रंथिल कोशिका, यानी एक कोशिकीय ग्रंथ। यहां पे क्या है, यहां पे ये जो पूरा संरचना दिख रहा है, यहां पे एक कोशिका ये है, नहीं दिख रहा होगा आपको कोशिकाएं इसमें कहां बना है, आप अपने एन सी ई आर टी में देखेंगे आपको ये डायग्राम्स बहुत क्लियर दिख जाएंगे। जैसे एक कोशिका ये है, एक कोशिका ये है, एक कोशिका ये है, एक कोशिका, ये सभी कोशिकाएं मिलके किसी रसायन का स्राव करेंगी। ये क्या कर रही हैं, ये सभी कोशिकाएं मिलके किसी रसायन का स्राव करेंगी जो किसी एक जगह पे, यहां पे, जो किसी एक जगह पे इकट्ठा होंगी। क्या होंगी, यहां से निकल के यहां, ये भी नहीं दिख रहा है यार, कौन सा कलर लूं, ये ले लेता हूं, ये भी नहीं दिख रहा है, गाढ़ा ये ले लो। जो यहां से निकल के यहाँ पे, यहां से निकल के यहाँ पे, यहां से यहाँ, इस जगह पे क्या होगी, कलेक्ट होंगी, एकत्रित होंगी सबसे मिलके, और यहां से ये बाहर निकलेगी। यहाँ पे एक कोशिका ही थी जहां से स्रावण था, यहां से बहुत सारे, इसीलिए इसे आप बहुकोशिक बोलते हैं। और इस रचना को आपने क्या बोल दिया, एक कोशिक बोल दिया। पहले ये समझ में आ गया। बहुकोशिका में जो कि कोशिकाओं के पुंज से, ग्रुप से, समूह से बनती हैं, कोशिकाओं के किससे, पुंज से बनती हैं, इसलिए इसे क्या बोल दिया, बहुकोशिकी। उदाहरण हमारा सलिवरी ग्लैंड, बहुत सारे हमारे शरीर में पाए जाने वाली जो मैक्सिमम ग्रंथियां हैं वो ऐसी। क्लियर बच्चे?